अब जान लेवा थावित होने लगा है रहली के गिराम जूना में एक बच्ची की जोला चाप डाक्टर के इलाज से मौत हो गई बच्ची के परिजनों ने जोला चाप डाक्टर पर गलत इलाज करने का आरोप लगाया है रहली थाना चित के गिराम जूना निवासी हरी किसन कुर्मी की तेरा वर्षिये पुत्री दीख्चा कुर्मी की डाक्टर के इंजेक्शन के लगने के ततकाल बाद मौत हो गई है बच्ची के परिजनों ने डाक्टर पर गलत इलाज करने का आरोप लगाया है बच्ची तीन भाईयों में एक लोती बेहन थी बच्ची के मामा राम उतार कुर्मी ने जूला चाप डाक्टर अजेराय पर गलत इलाज करने का आरोप लगाते हुए बताया कि बच्ची को सर्दी जुखाम की सिकायत थी जिसके इलाज के लिए डाक्टर अजेराय ने घर आकर नस में इंजेक्शन लगाया जिसके बाद बच्ची की हालत विगडने लगी हालत विगडते देख परिजनों ने बच्ची को इलाज के लिए सागल ले जा रहे थे रास्ते में बच्ची की मौत हो गई बच्ची की मृत्तियों के मामले में तरकारी डाक्तर संदीप असाटी ने बताया कि मृत्तिका का पोश्ट माडम किया गया है रिपोर्ट आने पर मृत्तियों के कारणों का पता चलेगा बता दे की बच्ची की मौत की जानकारी जैसे ही गाउं में पहुची तो धोला चाप डाक्टर की अस्पताल के आसपास भीर उमर पड़ी वहीं पुलिस में रात में ही मोडचा समाला समय मिलते ही देजात करीब दो बजे धोला चाप डाक्टर रभू चक्कर हो गया मेरी भाण जी है वो उसको थोड़ा सा सड़ी दुखाम था तो काउं के अजे राय डाक्टर को हमने बुलाया तो उसने आके बड़े पावर की दवाई कर दी इससे दस मिनिट में बच्ची ठंडी पड़ गई उसका बीपी लू हो गया था इससका रंड़े में तुरंद फोर वीलर बुलाई और हम विक्रम जेन की आंसा अगल लेके गए रस्तिम उसमें दम तो जिया क्या कौन सी दवाई लगाई थी या इंजेक्शन क्या लगाया इसके बाद थंडी पड़ फिर सी बुलाया उसको उसने देखा दो इंजेक्शन फिर सी लगाया उसने इसके बाद में बुला सागल ले जाओ सागल ले गए थी बबरोन की आही उसने दम तोड़ दिया था बच्ची ने डाक्टर का क्या नाम है अजेर आए झाल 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 की आही बुला जबेए झाल झाल